सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा किस तरीके से आप जो है इनकम टैक्स इंडिया की वेबसाइट पे जाके जो आपने ई फाइलिंग के लिए अपना रजिस्ट्रेशन किया होगा, अगर आप उसका पासवर्ड भूल गए हैं तो किस तरीके से आप रिकवर कर सकते हैं। तो जैसा कि आ, मैंने पिछले वीडियो में बताया था किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके पहले वो वीडियो देख लीजिए अगर आपने अपना खुद का रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, और रजिस्ट्रेशन क्यों करें, उससे क्या बेनिफिट है, वो सारी चीज़ें मैंने वहाँ पर बता दी हैं। सो, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं INCOMETAXINDIAEFILING की वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लिक करते ही आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे और वेबसाइट पे आने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं पहला ऑप्शन न्यू रजिस्ट्रेशन का है, दूसरा लॉगिन करने के लिए है। अब आप इन दोनों में से कोई भी चूज मत करिएगा क्योंकि आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं, तो आपको तीसरा ऑप्शन चूज कर लेना है फॉरगेट पासवर्ड। तो रीसेट पे आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही ये आगे जाता है और यहाँ पे आपका यूजर आईडी यानी कि अपना PAN card नंबर, ओके। तो यहाँ पे जो भी आपका PAN card नंबर है वो लिख दीजिए और लिखने के बाद में नीचे जो कैप्चा आपको दिया गया है सेम टू सेम बिल्कुल लिख दीजिए। और लिखने के बाद में नीचे आपको इस तरीके से दिखाई देता है, तो कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आ जाता है। अब यहाँ पे ऑप्शन आपको बताना है कि किस तरीके से आप जो पासवर्ड रीसेट करना चाहते हैं, आपने जो सीक्रेट क्वेश्चन रजिस्ट्रेशन के वक्त डाले हैं उनसे करना चाहते हैं, या ई फाइलिंग ओटीपी जो आपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाला हो उससे करना चाहते हैं, या फिर यूजिंग आधार ओटीपी यानी कि आपका जो भी आधार लिंक है portal के साथ में उससे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से करना चाहते हैं, तो ये आपके हाथ में है। तो ई फाइलिंग ओटीपी पे मैं क्लिक कर देता हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको बताया गया है कि नॉन रेसिडेंट यहाँ पे your claim is being non residence will be verified from PAN database. Okay, अब यहाँ पे अगर आपका रजिस्टर्ड था मोबाइल तो रजिस्टर्ड पे क्लिक कर दीजिए, तो ये दिखा रहा है आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपने कौन सी मेल आईडी और मोबाइल नंबर डाला है। और वैलिडेट पे क्लिक कर दीजिएगा। वैलिडेट पे आप क्लिक करते हैं तो आपकी जो मेल आईडी थी, आपका जो मोबाइल नंबर था, उन दोनों पे जो है वो मेल जा चुका है पासवर्ड का। तो अभी आपको अपना फ़ोन चेक कर लेना है, आपको ओटीपी आ चुका होगा इनकम टैक्स इंडिया की तरफ से। तो मेरे मोबाइल पे आ चुका है, मोबाइल वाला मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो आपको इस तरीके से लिखना पड़ेगा। अब आपको जाना होगा अपनी मेल आईडी में, जहाँ पे आपको मेल का मिलेगा। तो यहाँ पे मैं मेल ओपन कर लेता हूँ और मेल ओपन करते ही मेल पे भी आपको एक ओटीपी आया होगा, जो कि ओटीपी वहाँ पे आपको एंटर कर लेना है। सो, दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त मेल आईडी डाली होगी उसी पे एक ओटीपी आ चुका है। तो यहाँ पे इस ओटीपी को मैं कॉपी कर लेता हूँ और वहाँ पे जाके पेस्ट कर देता हूँ और फिर आगे बढ़ते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैंने ओटीपी को पेस्ट कर दिया है। अब आपको वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे क्लिक करते ही आपको आगे लेके जाएगा। अब यहाँ पे आप जो भी अपना पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो अपना पासवर्ड यहाँ पे आप डाल सकते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ और यहाँ पे आ गया, दिखा देगा कि स्ट्रांग है या जैसा है। ओके, तो सेम टू सेम आपको नीचे भी डाल देना है। तो गलत होगा अगर तो यहाँ पे कंफर्म नहीं दिखाएगा, तो मेरा दोनों मैच कर रहा है तो कंफर्म्ड है। अब आपको बस एक क्लिक में सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही देख सकते हैं कि आपका जो भी पासवर्ड था वो हो चुका है, ट्रांजैक्शन आईडी भी आपको मिल गई। तो अभी आपको इसका ट्रांजैक्शन आईडी का कुछ नहीं करना है, बस आपका हो गया। अब यहाँ पे लॉगिन पे जाइए और लॉगिन पे जाने के बाद में जो भी आपने रीसेट किया है वो यहाँ पे फिर से डालते हैं। ओके, अब उसके बाद में जो भी आपने पासवर्ड अपने पास से बनाया वो पासवर्ड यहाँ पे आपको डाल देना है। डालने के बाद में यहाँ पे कैप्चा कोड आपको दिया गया है, तो जैसा ही दिया गया है सेम टू सेम बिल्कुल ही डाल देना है। डालने के बाद में लॉगिन पे क्लिक कीजिए। अब देखिए यहाँ पे आप डायरेक्ट लॉगिन हो चुके हैं। तो ये एक तरीका था जिस तरीके से आप जो है अपना पासवर्ड किस तरीके से रीसेट कर सकते हैं। आई होप आपको पसंद आया ही होगा। तो कई सारे लोगों से मैं गुजारिश करूँगा, अगर पहला वीडियो नहीं देखा तो देख लीजिएगा कि मैं ये सब क्यों करवा रहा हूँ और आपको ये क्यों करना चाहिए। तो कई सारे लोग जानते हैं कि इनकम टैक्स ई फाइलिंग से आप कई सारी सर्विसेज यूज करते हैं, तो उस लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होता है। कई सारे लोग जानते ही नहीं कि ये portal किस लिए, यहाँ से क्या काम होता है। तो मैं फाइनल जो मेन काम है वो बता दूँ कि यहाँ से टीडीएस देख सकते हैं और आईटीआर फाइल कर सकते हैं। सो, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाले वीडियोज़ आपको टाइम से मिल सके। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा किस तरीके से आप जो अपना टीडीएस देख सकते हैं, टीडीएस क्या होता है और टीडीएस का पैसा आईटीआर फाइल करके कैसे आप अपने अकाउंट में ला सकते हैं। कई सारे लोगों का टीडीएस रहता है और वो लोग आईटीआर फाइल ही नहीं करते, जिससे कि उनका वो पैसा उनको मिल ही नहीं पाता। कई सारे लोगों को टीडीएस पता ही नहीं होता है। तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए, जिससे कि मैं आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर कर पाऊँ। तो पहला वीडियो नहीं देखा देख लीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।